जी अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं abid raahi और आप देख रहे हैं islamickahani। Aurat Ke Liye uska shohar Jannat ya jahannam। Hasin बिन महज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि इनकी पोपी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए। ज़रूरत पूरी होने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, क्या तुम शोहर वाली हो? कहा हाँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, तुम उनके साथ किस तरह बर्ताव करती हो? उन्होंने कहा, हर मुमकिन तरीके से खिदमत करती हूँ कि कोई कोताही नहीं करती, हाँ मगर ये कोई मजबूरी हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम इनकी रियायत करो और तुम्हारे लिए जन्नत है या जहन्नम। इस हदीस पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शोहर तुम्हारे लिए जन्नत या जहन्नम, यानी इसकी खिदमत, इसकी रज़ा खुशनुदी से तुम जन्नत में जा सकती हो। इसके बरखिलाफ़ अगर तुमने उनसे अच्छा बर्ताव नहीं किया कि इसको नाराज़ किया, इससे ज़ुबान दराज़ी की और मुकाबला किया कि इसकी खिदमत वो अताअत से तुमने अपने आप को बचाया या इसमें कोताही की तो तुम्हारे लिए जहन्नम है। अमूमन आजकल के इस दौर में शुरू उम्र में हज़ नफ्स की वजह से नफ्स की वजह से तो कुछ खिदमत व रियायत करती है, लेकिन जब जवानी ढल जाती है तो जानबीन से ताल्लुकात ख़राब हो जाते हैं हो जाते हैं। बाहर सूरत हार सूरत बहर सूरत हमेशा इसकी खिदमत और रियायत से जन्नत की दौलत हासिल कर सकती हो। अल्लाह का हुक्म समझकर आज खिदमत में कोताही ना करो, कल जन्नत के मज़े लूट लो। शोहर को खुश रखने वाली जन्नत में जाएगी। हज़रत उम्म सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस औरत का इंतकाल इस हालत में हो कि उसका शोहर उससे खुश हो तो औरत जन्नत में जाएगी। इससे मालूम हुआ कि शोहर की रज़ा रज़ा और खुशनुदी जन्नत में जाने का बायस है। लिहाजा शोहर को नाराज़ रखना, बात बात की बात बात पर इख्तिलाफ़ात और झगड़ा करना, इनसे शाकी रहना, माल या वो दीगर सिलसिलों में उसे परेशान करना, इनकी खुशी और नाखुशी की परवाह ना करना, ये सब अच्छी बात नहीं है। और jannati aurat का ये मिजाज और शेवा नहीं। बहुत सी औरतें को देखा गया है कि शोहर बूढ़े ज़ईफ़ और बीमार हो जाते तो उनकी ज़ईफ़ाना ज़ईफ़ाना खिदमत की कोई परवाह नहीं होती। ज़ाफ़ और बीमारी की वजह से इनको खिदमत और खाने पीने में वक्त के लिहाज की ज़रूरत होती है तो औरत ऐसी खिदमत की से हाथ खींच लेती है। जवानी में हज़ नफ्स की वजह से सतन मुवाफ़िक़त की, अब जब ज़माना खिदमत का आया तो इससे बचती है। बेटे और बेटी में पड़ पड़ जाती है। शोहर इस दुनिया से नाला और रंजीदा रुखसत हो जाता है। ऐसी औरत जन्नत में जाने की मुस्तहिक नहीं। यही हाल बाज़ मर्दों का भी होता है। जवानी में तो इसी तरह रखा जाता है और बुढ़ापे में उसे किनारे कर देता कर दिया।
और इससे बेपरवाही बरतने लगा। ये बदखुल्की और हक तलफ़ी ऐसा गरज़ पर ऐसा गरज़ परस्त इंसान जन्नत के लायक नहीं। shohar को खुश रखने का हुक्म। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए औरतों की जमात, अल्लाह से खौफ़ करो और अपने shohar की खुशियों की को पेश नज़र रखो। अगर औरत जान ले कि इसका shohar का क्या हक है तो सुबह शाम का खाना लेकर खड़ी रहेगी। मतलब यह है कि जिन बातों से shohar खुश होता है या जो उसकी मर्ज़ी और मिजाज मसाज मिजाज के मुवाफ़िक हो, जिसमें उसे राहत मालूम होती हो, जिसको वो पसंद करे और उसमें गुनाह ना होते, इनको मालूम करती रहे और उन्हें को उन्हें को इख्तियार करे। मसलन उसे पसंद है कि गर्म खाना हो, गर्म रोटी हो तो तरो ताज़ा और गर्म खाने की रियायत रखे। उसे पसंद होकर हो के नाश्ता सुबह जल्दी मिल जाए, सुबह जल्द उठकर उसका इंतज़ाम कर दे। मसलन वो किसी वक्त चाय पीने का आदी हो तो इसके हुक्म देने और इंतज़ार से कबल इंतज़ार रखे। इसी तरह shohar घर में ज़ीनत इख्तियार करने के लिए उम्दा अच्छा लिबास पहनने को कहे, बाल व चेहरा वग़ैरह को बेहतर बनाए रखने को कहे तो इसके इस में हरगिज़ मुखालफत ना करे कि ये उसका हक़ है। ये तो औरत बग़ैर कहे ही अंजाम दे के उसे में इसी का फ़ायदा है। कमी होगी तो वो ख़ुद पूरा करेंगे, हाँ मगर बेपर्दगी की इजाज़त नहीं। खड़े रहने का मतलब यह है कि इसके कहने और बोलने का इंतज़ार ना किया करे, वक्त से पहले ही तैयार रखे। बिला तकाज़ा हस्ब आदत पेश कर दे या तकाज़ा पर ताख़ीर ना हो कि अभी कर रही हूँ, अभी दे रही हूँ और shohar इंतज़ार की ज़हमत में परेशान रहे। shohar की खिदमत और मोहब्बत करने वाली अल्लाह को महबूब। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक उस औरत को महबूब रखते जो अपने shohar के साथ मोहब्बत रखने वाली, खुश मिजाज और दूसरे मर्द से अपनी इज़्ज़त व नामूस की हिफाजत करने वाली हो। ऐसी औरत खुदावंद क़ुद्दूस को महबूब और पसंद है जो अपने shohar से मोहब्बत रखने वाली और इससे दिल लगाव दिली लगाव रखने वाली हो, सिर्फ ज़ाबिता और गरज़ की मोहब्बत ना हो। ऐसी मोहब्बत में एक दूसरे को शिकायत होती है। चूँकि मोहब्बत नहीं होती तो आदमी तकलीफ़ और मर्ज़ी के ख़िलाफ़ चीज़ों को बर्दाश्त नहीं कर पाता। मोहब्बत और ख़ालिस ताल्लुक़ और क़ल्बी और दिली लगाव तो हो तो बुराइयों और तकलीफ़ों को का एहसास भी नहीं होता, मगर होता है तो खुशी से बर्दाश्त कर लेता है। इसलिए shohar बीवी के दरमियान इश्क व मोहब्बत होनी चाहिए। दूसरी सिफ़त अल्लाह के महबूब होने की ये बयान की गई है कि दूसरे अजनबी मर्द से अपनी हिफाजत करे। इसका मतलब यह है कि shohar shohar के अलावा दूसरे अजनबी मर्द से दिलचस्पी दिलचस्पी ना हो, इससे किसी किस्म का लगाव और ताल्लुक़ ना हो। आजकल की इस नई बिगड़ी हुई तहज़ीब में shohar के अलावा दूसरे अजनबी मर्दों से बिला तकल्लुफ़ दिल लगी।
अनस और बेतकल्लुफ़ी से हंसी मजाक करती है और उसे खुश अखलाक समझती है। इस सुन लीजिए, औरतों के लिए अजनबी मर्दों से हंसी मजाक और अनस की बातें जायज़ नहीं, ये हुक्मन ज़िना और यह सब गुनाह और गुनाह के असबाब है। अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक नापसंदीदा अमाल है, इससे सख्त एहतियात करनी चाहिए। शोहर की खिदमत सदका है। हज़रत इब्न उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बीवी का शौहर की खिदमत करना सदका है। कितनी फजीलत है कि किस तरह अहल माल को अल्लाह के रास्ता में अल्लाह के रास्ते में माल खर्च करने का सवाब मिलता है, इसी तरह औरतों को शौहरों की हिम्मत खिदमत में सवाब मिलता है। मालूम होना चाहिए कि खिदमत का मफ़हूम वसी है। मसलन नाश्ता और खाना इनके वक्त और मजाज की रियायत करके बनाना, इस इनके निजी सामान को हिफाजत और डंग ढंग से रखना, गुस्ल और वुज़ू में मदद कर देना, जाड़ो जाड़ा हो जाड़ा हो और गर्मी पानी से वुज़ू और गुस्ल की आदत हो तो इनकी बिला कहे इंतज़ाम करना और पहले से तैयार रखना, सब हस्ब ज़रूरत कपड़े धो देना, पट्टे हो तो सी तो सी दे देना, हस्ब ज़रूरत सर पर दबा देना, बीमार हो तो इनकी दवा और परहेज़ खाने का अहतमाम रखना, सुबह और दोपहर को नमाज फ़जर और ज़ोहर के लिए जगा देना, सोने से पहले तकिया और बिस्तर का इंतज़ाम कर देना, इनकी अहबाब और मेहमानों की रियायत करना, इनकी मंशा और मर्ज़ी के मुवाफ़िक चाय नाश्ता बतवी खातिर खुशी से देना, रात में कुछ देर हो जाए तो इंतज़ार कर देना, मौसम के मुवाफ़िक ठंडा गर्म खाना देना, गर्ज़ी का वो हर अमर जिसमें शोहर को राहत और सुकून मिले उसका अहतमाम और ख़याल करना खिदमत है, जो सदका खैरात का सवाब है। लिहाजा जो औरत माली सदका का सवाब हासिल नहीं कर सकती तो वो शोहर की खिदमत से सदका का सवाब हासिल कर सकती है। शोहर की इताअत हर हाल में ख्वाह बेकार ही मालूम हो। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर आदमी अपनी मर्ज़ी को हुक्म दे कि वो जबल अमर की चट्टान की चट्टान को जबल अस्वद की तरफ मुंतकिल कर या जबल अस्वद की चट्टान को जबल अहमर की तरफ मुंतकिल करे, उसका हक है कि वो ऐसा करे। इस हदीस पाक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतौर मुबालगा और ताकीद ताकीदन ये फरमाया कि अगर उससे पहाड़ या इसकी चट्टान को एक जगह से दूसरी तरफ मुंतकिल करने को कहे तो बावजूद दी का ये एक बेकार अबस और मुश्किल तरीन काम है, फिर भी इसकी ज़ौजियत का तकाज़ा है कि वो शुरू करे, इनकार ना करे, ख्वाह वो हो या ना हो, ख्वाह मुश्किल हो या आसान, ख्वाह में इसमें फ़ायदा हो या ना हो।
मुल्ला अली क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह ने बयान किया है कि अगर शोहर किसी मुश्किल मुशक्क़त अमीज़ काम या वापस व बेकार काम का हुक्म दे तब भी इससे इनकार ना किया करे। मसलन घर धोया या झाड़ू दिया जा चुका है फिर भी साफ़ करने को कहे, या बर्तन साफ़ कहे, साफ़ है, धुला है, कपड़े साफ़ है, धुले, फिर भी धोने और साफ़ करने को कहे। ज़ाहिर है कि ये अबस ही तो है, तो फिर भी करे ताकि इसका कहना पूरा हो जाए और उसे इत्मीनान हो जाए, इसके दिल में आ जाए कि मेरी बात का वज़न रखा और मान लिया। या इसी तरह कोई मुश्किल तरीन काम करने को कहे, मसलन हावन दस्ता में सख्त मुश्किल दवा को कूटने और चाट छानने को कहे, कागज़ पत्ते वग़ैरह से चूल्हा जला कर पकानी पकाने या पानी गर्म करने को कहे। यानी और और माहौल में कोई ऐसा काम जो मुश्किल और बामुशक्क़त हो करने को कहे तो इनकार ना किया करे। हतमी लामकान कर दे, राज ना करे, मुँह ना पिलाए, लापरवाही ना करे। ख़ासकर बीमारी और बुढ़ापे में मिजाज में सब्र व तहम्मुल नहीं रहता, खिदमत की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। ऐसी औरत जन्नती हर हालत जो और हर वक्त में शोहर की खिदमत करे, उससे राहत पहुंचाए, इसके दिल को खुश रखे, यहाँ तक कि वो दुनिया से खुश खुश एहसान व खिदमत का एतराफ़ करते हुए रुखसत हो। बड़ी हलाकत की बात है अगर वो ऐसी हालत में रुखसत हो रहा हो कि खिदमत की शिकायत हो। शोहर का हक अदा नहीं हो सकता। हज़रत अबू सईद ख़ुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स अपनी बेटी को लेकर हाज़िर हुआ और कहा, यह मेरी बेटी है, शादी से इनकार करती है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे फरमाया, अपने वालिद का कहा कहा अपने वालिद का कहा मान। उसने कहा, उस ज़ात की कसम जिसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ भेजा है, मैं उस वक्त तक शादी नहीं करूँगी जब तक मुझे ये ना मालूम हो जाए कि बीवी पर शोहर का क्या हक है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शोहर का बीवी पर यह हक है कि उसे कोई ज़ख्म हो और उसे वो चाट ले चाट ले या इसकी नाक से पीप या खून बहे और वो भी उसे पी जाए, तब भी उसने उसका हक अदा ना किया। ये मुबालगा है या गायत। खिदमत और मोहब्बत से हकीकतन पीना मुराद नहीं कि ये नापाक है। उसने कहा, किस कसम है इसकी, इसने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ भेजा है, मैं शादी ना करूँगी कि मुझे मुझसे हक अदा ना हो सकेगा। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो बग़ैर औरतों की इजाज़त से निकाह मत किया करे।
इस रिवायत से मालूम हुआ कि औरत शौहर का हक़ कमा हक़ अदा नहीं कर सकती। मतलब यह है कि ये ना सोचे मैंने फ़लाँ खिदमत कर दी, हक़ अदा हो गया, बल्कि खिदमत करती रहे। नेज़ किसी वजह से ज़ौजियत के लायक नहीं तो शादी करने का औरत को इख्तियार है, मजबूर नहीं किया जा सकता। शौहर का हक हक सबसे ज़्यादा है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मैंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि औरतों पर सबसे ज़्यादा हक किसका है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस उसके शौहर का। मैंने पूछा कि मर्द पर सबसे ज़्यादा हक किस? आप वालदा का। यानी जब तक औरत की शादी ना हो वालिदैन की इताअत और इनकी खिदमत का हक है, और जब शादी हो जाए तो शोहर के घर आ जाए तो अब शोहर का हक सबसे ज़्यादा हो जाता है और इसकी खिदमत और रियायत इसकी ज़िम्मा अक़द निकाह की वजह से वाजिब हो जाती है। और मर्द की ज़िम्मा सबसे ज़्यादा खिदमत और हक वालदा का हो का है, और कि वो अपनी माँ की खिदमत व इताअत करे और इसकी नाराज़गी से बचे, बीवी की खुशी पर माँ की खुशी की फ़ौक़ियत दे दे। बीवी की वजह।
तो ये थी जनाब आज की हमारी वीडियो, और वीडियो पसंद आने की सूरत में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। जी अल्लाह हाफ़िज़।